तो पहले मैं यहाँ पर कर देता हूँ हेडलाइट को बिल्कुल ऑफ और यहाँ पर आपको डीपर मार के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो जैसे ही मैं गाड़ी का डीपर यहाँ पर मार रहा हूँ तो बिल्कुल भी हेडलाइट में कोई भी हलचल नहीं हो रही है, सिर्फ हाई बीम पर ही हेडलाइट ऑन हो रही है।
Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जिन्होंने कमेंट किया है उनका कहना यह है कि हेडलाइट का डीपर काम नहीं कर रहा है, इसका सोल्यूशन बताए जल्दी। तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी के अंदर भी हेडलाइट चालू है और डीपर काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि अपनी गाड़ी के डीपर को कैसे ठीक करें। और वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख पाए सबसे पहले। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर देना।
तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको हेडलाइट ऑन करके दिखा देता हूँ पहले, जो कि क्लस्टर के ऊपर भी उसकी सिग्नल लाइट नहीं आ रही है। तो जैसे ही मैंने स्विच को ऑन किया हेडलाइट के, तो यहाँ पर क्लस्टर के ऊपर एक ब्लू कलर का हेडलाइट का जो सिग्नल आ जाता है वो भी नहीं आ रहा है, लेकिन हेडलाइट मेरी यहाँ पर ऑन हो रही है। लेकिन हेडलाइट हाई बीम पर ऑन रहती है, उसका लो बीम जो होता है वो वर्क नहीं कर रहा है। जैसे मैं रात को ड्राइव करता हूँ और मुझे किसी को डिपर देना है तो मैं उसको डिपर नहीं दे पा रहा हूँ, मेरी हेडलाइट जो है हाई बीम ही रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हमें अपने जितने भी हेडलाइट के फ्यूज़ होते हैं हेडलाइट से रिलेटेड, वो सारे फ्यूज़ मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। एक एक करके आपको सारे फ्यूजेस चेक करने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपनी गाड़ी के अंदर ये जो एक्स्ट्रा रिले लगाई हुई है, पहले इसके फ्यूज चेक करने हैं आपको। तो इसकी वायर देख सकते हो यहाँ पर एक इधर इस वाली हेडलाइट में गई है और दूसरी तरफ ये जा रही है दूसरी हेडलाइट के अंदर। ये वाली रिले सिर्फ इसलिए लगाई हुई है मैंने क्योंकि मैंने अपनी गाड़ी की हेडलाइट में नब्बे सौ वाट का बल्ब लगाया हुआ है, इसलिए ये वाली रिले लगाई हुई है। अगर आपकी गाड़ी में ये वाली रिले लगी होगी तो यहाँ पर ये आपको दो फ्यूज़ देखने मिलेंगे जो कि कुछ इस टाइप के होते हैं लगे हुए। यहाँ पर दो छोटे-छोटे बॉक्स होते हैं और इसके अंदर एक एक फ्यूज होता है। तो दोस्तों यहाँ पर इन दोनों फ्यूज को आपको चेक कर लेना है खोल के। अगर आपकी गाड़ी के अंदर ये वाली फ्यू रिले आपने नहीं लगाई हुई है तो इनको देखने की आपको कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर लगाई हुई है तो ये वाले फ्यूज भी आपको चेक करने पड़ेंगे। तो दोस्तों इनको सिंपली खोलने के लिए क्या करना है, आपको ऐसे ये खोल के चेक कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इन दोनों फ्यूज को चेक कर लिया था, सिर्फ आपको बता रहा हूं कि ये बॉक्स आपको खोल के और चेक कर लेना है। और दोस्तों ये वाले दोनों फ्यूज 35-35 एम्पियर के होते हैं जो कि यहाँ पर लगे होते हैं। ठीक है दोस्तों, इनको चेक करने के बाद इसके बाद आपको क्या चेक करना है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। ये जो हमारी गाड़ी के अंदर फ्यूज बॉक्स होता है दोस्तों, इसके अंदर भी एक फ्यूज होता है जो कि आपको चेक करना पड़ेगा। तो देख सकते हो ये बीच वाली लाइन में सबसे ऊपर का फ्यूज जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हो 15 एम्पियर का ये फ्यूज होता है। ठीक है दोस्तों, इसको आपको निकाल कर चेक करना है। तो सिंपली दोस्तों इस फ्यूज बॉक्स को ओपन कर लेना है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। और दोस्तों इसको ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर रख देता हूँ बैटरी के ऊपर इसको, और ये बीच वाली लाइन में जो है सबसे ऊपर वाला फ्यूज देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही हमें यहाँ पर आ जाना है फ्यूज बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर ये बीच वाली लाइन होती है हमारे फ्यूज की, और इसमें सबसे ऊपर का जो 15 एम्पियर का फ्यूज है वो ही यहाँ पर हमें चेक करना है। तो सिंपली मैं इस फ्यूज टूल की मदद से इस फ्यूज को निकाल कर देख लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इस फ्यूज को निकाल कर यहाँ पर चेक कर रहा हूँ तो ये फ्यूज़ हमारा बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है, तो इसको मैं यहाँ पर वापस लगा देता हूँ। तो दोस्तों इसको लगाने के लिए सिंपली फ्यूज़ को वहीं पे रखना है वापस, और इसके बाद जो है इसको ऊपर से पुश करना है, तो ये फ्यूज़ हमारा वापस वहां पर लग जाएगा। और दोस्तों इसके बाद हमें क्या चेक करना है, हमारी जो हेडलाइट की रिले होती है वो चेक करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये वाली हमारी इस वाली लाइन में सबसे ऊपर की जो रिले है वो हेडलाइट की रिले होती है, ये वाली। तो दोस्तों इसको आपको निकालना है यहाँ पर और इसको चेक करना है। और आप इस रिले को कैसे चेक कर सकते हो ये सही है या ख़राब है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों इसके बगल में जो ये रिले लगी हुई है वो भी फोर पिन की रिले होती है। तो आपने क्या करना है, इसके बगल वाली रिले को निकाल कर और उसकी जगह पर लगाकर एक बार अपनी हेडलाइट के डिपर को चेक कर लेना है और हेडलाइट को भी। तो अगर वो वर्क करने लगेगी तो समझ जाना कि आपकी रिले सही मतलब ख़राब थी जो इधर लगी हुई थी हेडलाइट में, और अगर नहीं वर्क करती है तो समझ लेना कि आपकी रिले ठीक है। और दोस्तों ये वाली रिले इतनी आसानी से बाहर नहीं निकलती है, हाथ से मैंने काफ़ी कोशिश की है तो ये निकली नहीं है। तो यहाँ पर मैं एक स्क्रू ड्राइवर का यूज़ कर रहा हूँ। तो स्क्रू ड्राइवर से सिंपली इसके नीचे कुछ ऐसे डाल के स्क्रू ड्राइवर को और ऊपर की साइड इसको पुल करना है ताकि ये यहाँ से निकल सके। और दोस्तों जैसे ही मैंने स्क्रू ड्राइवर से रिले को थोड़ा सा लूज किया तो ये आसानी से बाहर निकल गई है। और दोस्तों ये वाली रिले हमारी गाड़ी के साथ ही आई थी, यानी कि ओरिजिनल रिले लगी हुई है, अभी तक मैंने ये वाली रिले को चेंज नहीं किया है। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे इसको चेक करने के लिए मैंने एक ऑफलाइन परचेज की है, ये वाली डेढ़ सौ रुपये की मुझे मार्केट से मिली है ये रिले। और मैं यहाँ पर इस पर फोकस करके आपको दिखा देता हूँ, इस पर बारह वोल्ट लिखा हुआ है और बीस एम्पियर की ये रिले है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं इस रिले को लगाऊंगा और इस रिले को लगाने के बाद चेक करके देखूंगा कि मेरी रिले सही है या ख़राब है। ठीक है दोस्तों, मैंने तो वो साइड वाली रिले इसलिए नहीं लगाई क्योंकि मेरे पास ये ऑलरेडी मैंने एक परचेज की हुई थी ऑफलाइन, तो इस वजह से मैं इस वाली रिले को लगाकर अपनी हेडलाइट को यहाँ पर चेक कर लूँगा। और दोस्तों मैं सिंपली इस रिले को यहाँ पर रख के और इसके ऊपर थोड़ा सा दबाव डालूंगा तो रिले यहाँ पर हमारी फिट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, रिले फिट करने के बाद अब बात आती है इसकी टेस्टिंग की, हमारी Headlight Dipper ठीक हुआ है या नहीं। तो दोस्तों अभी तो दिन का समय है, मैं आपको अच्छे से नहीं दिखा पाऊंगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, तो इसके लिए मुझे वेट करना पड़ेगा रात होने का। तो मैं रात को वीडियो शूट करूंगा और आपको बताऊंगा कि मेरी हेडलाइट का जो डीपर था वो वर्क करने लगा है या नहीं। अगर वर्क करेगा तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा और नहीं करेगा तो वो भी उसका भी उससे आगे हमें क्या करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों जैसा कि अब यहाँ पर रात हो चुकी है तो कर लेते हैं हेडलाइट की टेस्टिंग। तो जैसे ही मैंने हेडलाइट के स्विच को ऑन किया तो क्लस्टर के अंदर हेडलाइट का सिग्नल लाइट ऑन हो चुकी है।
और लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, जो हमारी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम थी वो अभी भी इसके अंदर है, यानी कि इसका डीपर अब भी काम नहीं कर रहा है। ये देख सकते हो सामने, मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा पीछे हटके यहाँ पर, ताकि आपको प्रॉपर दिख पाए स्विच भी और जो हेडलाइट का फोकस है वो भी। ठीक है दोस्तों, जैसे ही मैं यहाँ पर हेडलाइट के डीपर यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें हेडलाइट का जो फोकस है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, यानी कि सिर्फ हाई बीम ही उसकी जल रही है, अभी भी लो बीम अभी भी वर्क नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर मैं इसकी हेडलाइट के बिल्कुल ऑफ कर देता हूँ और सिर्फ डीपर ही मार के दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर हेडलाइट के स्विच को ऑफ करा और सिर्फ डीपर यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर डीपर बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी फ्यूज़ थे और रिले थी सब ठीक थी, लेकिन इसके अंदर जो कमी है वो ये है, जो हमारा ये इसका हेडलाइट का जो स्विच होता है इसकी पूरी असेंबली ही मुझे यहाँ पर रिप्लेस करनी पड़ेगी या फिर उसको रिपेयर करनी पड़ेगी। दोस्तों इस वाले स्विच के अंदर ही प्रॉब्लम है, ना ही फ्यूज के अंदर प्रॉब्लम है ना ही रिले के अंदर। तो ये वाला जो हमारा हेडलाइट स्विच का जो असेंबली है उसको मैं चेंज करूंगा यहाँ पर, उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि दोस्तों इसको इसे खोल के मैं चेक करूंगा कि ये रिपेयर हो सकती है या नहीं। अगर रिपेयर होएगी तो मैं इसको रिपेयर करने की वीडियो बना दूंगा, अगर नहीं हुई तो मैं इसको ऑनलाइन ऑर्डर करके इसकी असेंबली को मंगाऊंगा न्यू परचेस करके और इसको रिप्लेस करके बताऊंगा आपको, उसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी के अंदर हेडलाइट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपको पहले जो जो मैंने इस वीडियो के अंदर फ्यूज बताए हैं तो वो चेक जरूर कर लेना। ठीक है दोस्तों।
और दोस्तों अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर मैसेज कर सकते हैं और मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी के हेडलाइट डिपर को कुछ इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।